नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर sachinsikka और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ साप्ताहिक राशिफल। नवंबर का पहला सप्ताह आपके लिए कैसा बीतेगा मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। वही बात बताएंगे जो आपके काम की होगी। मैं एक ज्योतिषी हूँ और मैं ये जो जानकारी आपको दे रहा हूँ ये एक सामान्य जानकारी है। ये जानकारी कुछ लोगों के जीवन में फिट बैठेगी, कुछ लोगों के जीवन में फिट नहीं बैठेगी। लेकिन मैं आपसे ये आग्रह करूंगा कि आप अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं। अगर आपके सितारे मजबूत होंगे तो मेरी बात अनेक लोगों के जीवन में सुख और समृद्धि लेकर आएगी। जन्म कुंडली की जांच कराने के लिए आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। माँ लक्ष्मी और, और गणेश जी के दर्शन कराना चाहता हूं। इस दीपावली में आप उनको कैसे अपने घर ला सकते हैं साक्षात रूप में, ये बताना चाहता हूं। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, उसके बाद आपका राशिफल शुरू होगा, लेकिन गणेश लक्ष्मी के दर्शन जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिख दीजिएगा, क्योंकि यही हैं वो गणेश लक्ष्मी जो आपकी प्रार्थना को सुनकर आपके दुखों को दूर कर सकते हैं। तो आइए दर्शन करते हैं और फिर उसके बाद सुनते हैं राशिफल। इस दीपावली में हमें अगर माँ लक्ष्मी की कृपा चाहिए, साक्षात गणेश लक्ष्मी अपने घर लेकर आने हैं, क्योंकि दीपावली में बिना गणेश लक्ष्मी के पूजन के दीपावली पूर्ण नहीं होती। और अगर आप नकली या मिलावटी मिट्टी के, सोने के, चांदी के गणेश लक्ष्मी का पूजन करेंगे तो आपको रिजल्ट भी नकली मिलेंगे। इस दीपावली हम लेकर आएंगे अपने घर में साक्षात गणेश लक्ष्मी। ये गणेश लक्ष्मी आपके समक्ष हैं। गणेश जी के तरफ आप ध्यान दीजिए, इनकी सूंड भी बनी हुई है। ये है महालक्ष्मी और बीच में है स्फटिक का श्रीयंत्र, और इसके साथ में आपको दी जाएंगी इकतीस वो चीजें जो इस दीपावली में पूजन सामग्री में प्रयोग होती हैं। विधि विधान भी दिया जाएगा। ये ओरिजिनल हैं, साक्षात हैं और विद सर्टिफिकेट हम आपको देंगे। और ये शुद्ध चांदी में मढ़े गए हैं। इनको बनाने वाला सिर्फ ईश्वर है और ईश्वर की बनाई हुई शुद्ध चीज की पूजा करके हम असली धन कमा सकते हैं, ऐसा धन जिससे हमारा जीवन और हमारे परिवार का, बच्चों का जीवन सुखी रहे। अभी ऑर्डर करें जी एल लिखकर, ताकि वक्त से गणेश लक्ष्मी आपके घर आ जाए और आपकी दीपावली महाशुभ दीपावली हो जाए। तुला राशि वालों, आपकी नवंबर के महीने की शुरुआत कैसी है? ये जो कुंडली आप देख रहे हैं, यही कुंडली के जो सितारे हैं यही बताएंगे कि क्या होने वाला है। ये अलग-अलग घर में बैठे हैं।
दिनांक यानी तारीख यानी डेट एक से तीन तक समय उत्तम है। एक, दो, तीन मौज मस्ती की है। पूरा सप्ताह शानदार फलों को देगा। एक और तीन तारीख को आपका व्यवसाय बहुत अच्छा चलेगा। हाँ, थोड़ी थकान होगी लेकिन पैसा भी खूब आएगा। नई प्रॉपर्टी खरीदेंगे, सूझबूझ और कुशलता से माँ लक्ष्मी की प्राप्ति करेंगे या लक्ष्मी की पूर्ण कृपा आपके ऊपर है। माता को लाल पुष्प प्रिय है तो माता को लाल पुष्प चढ़ाइए, उन्हें भेंट करिए, माँ का आशीर्वाद लीजिए। चार और पांच तारीख का समय सम्मान का है, इज्जत का है। आपके कार्यों का जो रिजल्ट आपको मिलना चाहिए वो मिलेगा। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, हर काम में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, जोखिम भरा कार्य भी करेंगे, लेकिन सावधानी जरूर रखिएगा। अगर कोई कहता है कि कुछ चीज ना करो तो उसकी बात सुन लीजिएगा। छह और सात तारीख को समय शुभ और लाभप्रद है। प्रेम प्रसंग में, में मिठास बनी रहेगी। घर में नए मेहमान आने की संभावना है। जीवन में हर चीज आपको मिल जाएगी, सब कुछ आपका होगा। फिर भी आप कुछ फैसले लेने में थोड़ा सा दिक्कत करेंगे। आपके परिवार में कोई बीमार पड़ सकता है या कोई पुराना त्वचा का रोग किसी को परेशानी दे सकता है। स्किन प्रॉब्लम, कोई जख्म भी परेशानी दे सकता है। आप किसी विशेषज्ञ डॉक्टर को दिखाएं, इससे पहले कि बीमारी बढ़े उसका इलाज करा लें। इस हफ्ते आप थोड़े से पेची पेचीदे भी होंगे, जो आपने नहीं किया है उसका इल्जाम भी आप पर लग सकता है। कानूनी मामलों में को आप निपटा लेंगे, अपने ऊपर से हर बला को टाल देंगे, पर थोड़ी परेशानी रहेगी। गणेश जी की आराधना करें, सर्व लाभकारी समय है। तुला राशि वालों के लिए यह सप्ताह ढेर सारी खुशियां, उमंग, प्यार और सफलता लेकर आ रहा है। आमदनी के नए रास्ते खोल रहा है। किसी प्रिय से दिल को खुश करने वाला उपहार मिल जाएगा, रोजी रोटी और सम्मान मिल जाएगा, सीनियर और जूनियर का पूरा सहयोग मिलेगा। सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, पद प्रतिष्ठा की मिलेगा। विरोधी आपको हानि पहुंचाने की कोशिश तो करेंगे, लेकिन विरोधी फेल हो जाएंगे। आपका बौद्धिक बल होगा, आप दूसरों की साजिशों को नाकामयाब कर देंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। सप्ताह के मध्य तीज त्योहार होंगे, उससे थकान हो सकती है। सप्ताह में आप भूमि, भवन, वाहन से जुड़ा कोई बड़ा मसला हल कर सकते हैं। पुराने पैसे वापस आ सकते हैं, फंसे पैसे वापस आ सकते हैं। प्रेम संबंध की गलतफहमियां दूर होंगी, प्रेम संबंध में प्यार बढ़ेगा, वैवाहिक जीवन में विश्वास बढ़ेगा। दिल से चाहेंगे, दिल से प्यार करेंगे, दिल से सफलता भी भगवान देंगे। नौकरी व्यापार में दिल खुश हो जाएगा, दाम्पत्य जीवन सुख हो जाएगा। माँ लक्ष्मी के श्री सूक्त का पाठ करिए, आनंद में डूब जाइए। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हैं तो आपके लिए बल्ले बल्ले है। हनुमान जी की उपासना करिए, माँ सरस्वती की आराधना करिए और श्री सूक्त का पाठ करिए। आपको कोई नहीं हरा सकता, कोई परेशानी आपको छू नहीं सकती।
भगवान कृपा आप पर हो रही है। और जो वीडियो की शुरुआत में मैंने गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष के बारे में आपको बताया, उस गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष को पहनिए, सॉरी घर लाइए और उसको अपने घर में पूजा करिए इस दीपावली में। वही है असली और वही देंगे आपको असली रिजल्ट। और जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं तो भी अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं, इस अच्छे वक्त का पूरा फायदा उठाएं। मेरी तरफ से आपको गुड लक। और अगर आप अपने गुड लक को और बढ़ाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए गुड लक। ये किसके लिए लिखेंगे? अपने लिए लिखेंगे। और जब आप लिखेंगे तो आपको देखकर दूसरे भी लिखेंगे। जब वो लिखेंगे तो उनके गुड लक का कुछ गुड आपके गुड में भी आएगा और आपका गुड बहुत बड़ा हो जाएगा। तो लिखिए गुड लक और अपनी किस्मत को वाकई में गुड बना लीजिए। नमस्कार। इस दीपावली में हमें अगर माँ लक्ष्मी की कृपा चाहिए, साक्षात गणेश लक्ष्मी अपने घर लेकर आने हैं, क्योंकि दीपावली में बिना गणेश लक्ष्मी के पूजन के दीपावली पूर्ण नहीं होती। और अगर आप नकली या मिलावटी मिट्टी के, सोने के, चांदी के गणेश लक्ष्मी का पूजन करेंगे तो आपको रिजल्ट भी नकली मिलेंगे। इस दीपावली हम लेकर आएंगे अपने घर में साक्षात गणेश लक्ष्मी। ये गणेश लक्ष्मी आपके समक्ष हैं। गणेश जी के तरफ आप ध्यान दीजिए, इनकी सूंड भी बनी हुई है। ये है महालक्ष्मी और बीच में है स्फटिक का श्रीयंत्र। और इसके साथ में आपको दी जाएंगी इकतीस वो चीजें जो इस दीपावली में पूजन सामग्री में प्रयोग होती हैं। विधि विधान भी दिया जाएगा। ये ओरिजिनल हैं, साक्षात हैं और विद सर्टिफिकेट हम आपको देंगे। और ये शुद्ध चांदी में मढ़े गए हैं। इनको बनाने वाला सिर्फ ईश्वर है और ईश्वर की बनाई हुई शुद्ध चीज की पूजा करके हम असली धन कमा सकते हैं, ऐसा धन जिससे हमारा जीवन और हमारे परिवार का, बच्चों का जीवन सुखी रहे। अभी ऑर्डर करें जी एल लिखकर, ताकि वक्त से गणेश लक्ष्मी आपके घर आ जाए और आपकी दीपावली महाशुभ दीपावली हो जाए।